हेलो स्टुडेंट स्वागत है आप सभी का अपने चैनल एक लिए स्टुडी सेंटर में तो साथियो आज इस वीडियो में आप लोग को बताएंगे कलाश 10 के एक महतपूर्ण प्रस्ण और ये प्रस्ण जो है आपके बॉर्ड में आए हुए प्रस्ण है इसलिए आप वीडियो को बिना इसकिप किये लाश तक जरूर देखेगा मैं आप लोग को बता दो कि कई स्टुडेंट का कहना है कि सर 12th कलास का सिलेवस स्टार्ट कीजे तो मैं उन लोग को बता देना चाहूंगा कि पिलेज आप कुछ दिनों तक वेट कीजे मैं आप लोग के लिए जो है 12th कलास का भी बेच स्टार्ट कर रहा हूँ ठेक है मुझे कुछ प्रोब्लम आ गए थी जिसके कारण मैं आप लोग को वीडियो नहीं दे पाड़ा था और अभी और दो तिन दिन आप लोग बेच कीजे मैं आप लोग को 12th कलास का भी objective या उसके सिलेबस कराऊंगा तो आप वीडियो में मतलब चैनल पर बने रहे हैं तो चलिए हम आप लोग को इस वीडियो में आप से बात करेंगे कलास 10 के एक महत पुर्ण प्रस्न और ये प्रस्न जो है आपके बोर्ड में बहुत बार आयो हैं तो वीडियो को बिना skip के last तक जरूर देखे और मैं आप लोग को बता दू यदि आप लोग को वीडियो पसंद आती हो तो आप चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा दीजे ताकि हमारी जब भी कोई ने वीडियो की सबसे पहले इसका नोटिप्रिकेश आपको मिलती रहे तो चलिए हम पहला प्रस्न परते हैं इसमें प्रस्न पर दिया गया है केंदर ए से प्रारंब करते हुए बाड़ी बाड़ी से केंदरो ए और बी को लेते हुए तरिजाओं 0.5 cm 1.0 cm 1.5 cm 2.0 cm वाले उत्रो उत्तर अर्द विरितों को खीच कर एक सरपील बनाया गया है जैसा कि आकिरती में दर्शाया गया है तेरह क्रमांगत अर्द विरितों से बने इस सरपील की कुल लंबाई क्या है कुल लंबाई का मतलब समझ लिजे कि एसन हमें फाइंड आउट करना असन का दो सुत्र होता एक होता असन वड़ावर अन वाई 2 इंटू 2 A प्लस N माइनस 1 इंटू में D और एक असन का दुसरा सुत्र होता असन वड़ावर अन वाई 2 इंटू में A प्लस L ठीक है L यानि A N को ही हम लोग L बोलते है L और A N दोनों एक ही चीज़ है तो चलिए मैं आप लोग को इसमें कूल लंबाई गयात करना है तो हम लोग छोटा वला सुत्र लगा करके इसका कूल लंबाई गयात करेंगे लेकिन हमें प्रस्न में जो दिया गया है उसको पहले हम लिख लेते हैं अच्छी तरीके से हमें प्रस्ण में दिया गया है अर्द बृतों की तिर्जा दी गई है तो हम यहाँ पर लिखेंगे अर्द बृतों की तिर्जा अर्द बृतों की लंबाई लिख लेते हैं यहाँ तो फिर लिखेंगे L1 अर्द बृतों की लंबाई कितना दिया है π.r1 लिग देते हैं हमको दिया है 0.5 आप देखें π.r1 का मान कितना है 0.5 अब इसको हम आगे solve कर लेंगे देखें, दस्मलब को हटाने के लिए एक देंगे, दस्मलब के बाद 1 संख्या तो 1-0, आप यहाँ दस्मलब हट गया तो मेरे पास क्या रह गया π.r1 का मान हमें कितना मिल गया इसी परकार हम L.2 का मान निकालेंगे तो चलिए हम L.2 का भी मान निकालते हैं तो हम यहाँ लिख देंगे L.2 अर्दिवृत की लंबाई, तो आप लोग को लिख लेना है π.r2 π.r2 का मान कितना दिया गया दूसरा तरह आप यहाँ पर देख सकते हैं 1.0 तो यहाँ पर लिख देंगे 1 अब π.r1 को 1 से multiply कर देंगे, क्या आजाएगा π.r2 का कोई मतलब नहीं रहता है इसी तरह से हम L.3 का निकालेंगे तो हम लिख देंगे L.3 अर्ध बिरुतों की लंबाई तो यहाँ पर लिख देंगे π.r3 π.r3 का मान हमको कितना दिया है यहाँ पर देख सकते है 1.5 तो यहाँ पर हम 1.5 लिख देंगे अब इसको जब हम solve करेंगे तो यहाँ पर आएगा 1 पोइंट को हटाने के लिए 1 देंगे 1 के बाद एक संक्या तो एक 0 आप पोइंट तो हट गया मेरे पास क्या रह गया यहाँ पर यहाँ पर हमारे पास रह गया यानि यहाँ रह गया पाई यानि 15 बटे में 10 इसको कटा दिजिए 2.5 दास 3 पचे 15 3 पाई बटे 2 तो इसका क्या जाएगा 3 पाई बटे 2 आ जाएगा इसी तरह से L4 का निकालेंगे L4 का भी मान दिया है हमको कितना 2.0 तो यहाँ पर हम लिख देंगे L4 अर्धिवरित की लंबाई L4 अर्धिवरित की लंबाई तो यहाँ लिख देंगे PIE R4 PIE R4 का मान हमें 2 दिया था तो यहाँ पर हम दो लिख देंगे 2 को PIE से मल्टिपलाई कर देंगे 2 PIE तो हमारे पास एक स्रीज बन गया यहाँ पर यहाँ पर हमारे पास एक स्रीज बन गया πई है तिसरा स्रीज क्या है 3 πई by 2 3 πई by 2 और चव Si Riis क्या है 2 πई तो इस तरीके से हम इसका एक स्रीज बना लिए हैं और स्रीज बनाने के बाद हमको 13 कर्मांगत यहां पर देख सकते हैं 13 कर्मांगत यहां ध्यार्दविरित यानि क्या बलबा किईए हम लिख लेंगे N बढ़ाबर 13 चलिए यहां से हम A कमान D कमान निकाल लेते हैं A कमान कितना मिलेगा हमको PY2 मिलेगा और D कमान निकालती है तो D कमान निकालने के लिए हम लोग मतलब दूसरी संख हम पहली संख्या मैनस करते है तो πाई मेरे पास दूसरा है तो हम पहली संख्या मानस कर देंगे पाई बाई 2 हो जाएगा नीचे कुछ नहीं तो 1 इसका भिना घटा कर लेंगे 1 और 2 का इलसे में लेंगे तो क्या होगा 2 फिर 1 का भाग देंगे 2 में 2 का गुनाव पाई में कर देंगे तो क्या हो जागा 2 पाई उसके बाद माइनस है तो माइनस फिर 2 को 2 से भाग देंगे वहकर 1 1 का गुनाव पाई में कर देंगे तो पाई हो जाएगा आब D बड़ाबर कितना जागा 2 पाई में से 1 पाई घटा देंगे कितना बचेगा 1 पाई बैटे 2, तो A आ जाएगा मिरे पास D का मान और N का मान हमारे पास 13 है तो आप हमको क्या करना है SN का सूत्र लगाना है अब भी कौनसा ठीक है? कौनसा कूल योग मतलब देखे इसमें 2 सूत्र होता है दोनों सूत्र में से हमकोई भी सूत्र लाकर की इसका एंसर निकाल सकते है तो मैं आप लोग को बता दू कि हम लोग जो है SN का कौन सा सुत्र काम मिलेंगे अगर A और L का मान दिया हुआ रहे तो हम लोग जो है SN का छोटा वाला सुत्र काम मिलेते है A और L का मान दिया हुआ रहता है क्योंकि यहां पर A और L कमान नहीं दिया गया है तो हम लिखेंगे SN बढ़ावर N by 2 इंटू में 2A पलस N minus 1 इंटू में D यह हमारा बड़ा बड़ा सुत्र है SN कमान यानि SN कमान तो नहीं दिया लेकिन N कमान दिया हमको 3 तो हम N के जगह 13 लिख देंगे SN बड़ावर N कमान 13 बड़े 2 इंटू में 2 इंटू यह कमान हमें कितना मिला है यह कमान हमें मिला है पाइबाई 2 तो यहां लिख देंगे पाइबाई 2 पलस N कमान 13 माइनस 1 D कमान हमको कितना मिला है तो D का मान अभी हम तुरंत निकाले हैं यहाँ पे देख सकते हैं पाई बाई टू मिला है तो यहाँ भी हम पाई बाई टू लिख देंगे ठीक है चलिए आप इसको आगे सरल कर लेते हैं अस तेरह बडाबर अस तेरह बडाबर तेरह बटे दो तो टू से टू यह केंसिल हो जाएंगे तो क्या बचने बडा है पाई पलस में तेरह में से एक चल जाएगा तो बाड़ है इन टू में क्या रह जाएगा पाई बाई टू आब इसको यहाँ से खटा दीजे छे दूना बाड़ है तो तेरह बटे दो आब यहाँ पर क्या हो जाएगा पाई पलस सिक्स को पाई से गुना कर देंगे तो सिक्स पाई हो जाएगा और तेरह बटे टू है तो तेरह बटे टू होगा उसके बाद हम इसको आगे सरल कर लेंगे आब यहाँ पर देखे 1 πi और 6 πi क्या हो जागा 7 πi तो यहां लिख देंगे 7 πi आप दिखें πi का मान क्या होता 22 बटे 7 तो हम πi का मान 22 बटे 7 लेंगे क्योंकि उपर में कहा भी गया था कुस्ण के अंदर कि πi का मान 22 बटे 7 लिजिए तो देखिए हम इसको यहाँ पर सरल कर लेते हैं 13 बटे 2 into 7 into πाई का मान 22 बटे 7 तो 7 उपर और 22 नीचे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं आप πाई का मान हमारे पास कितना है गया 22 बटे 7 तो 22 बटे 7 हो गया तो यहाँ पर देखिए हम 22 बटे 7 लिख देंगे 22 बटे 7 लिख देंगे 7 से 7 एक इंसल हो जाएगे 11 और यहाँ पर हो जाएगा 11 दुना 22 तो 13 गुना 11 बच जाएगा अब इसको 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 गुना कर देजे 11 को 13 से गुना कर देजे कितना आएगा 11, 33 के 3 हासिल 3, 11, 3, 14 यहाँ पर आजाएगा आपका 143 सेंटी मीटर तो इस तरीके से हम इस कोशन को सोल्ब कर सकते हैं आपको तो लगता है कि यह कोशन बहुत बड़ा सा है लेकिन इसको जब सोल्ब कर जिएगा तो बहुत छोटा कोशन इसका होगा तो इस तरीके से हम इस कोशन को सोल्ब कर सकते हैं यदि आप इसका स्क्रिन सोट लेना चाहते हैं तो आपको स्क्रिन सोट हम देते हैं यह आपका पहला स्क्रिन सोट है इसी तरह से आप यहां से एक दुसरा स्क्रीन सोट ले सकते हैं आप और यह आपका लास्ट स्क्रीन सोट रहा यहां से आप पुड़ा स्क्रीन सोट ले करकि इसको अपना नोटबुक में उतार सकते हैं इसको देखिए बनावट इसकी अगर समझ आते हैं तो आप जो है खुद से बनाने की कोशिस कीजिए अगर खुद से बनाने की कोशिस कीजिएगा तो जरूर आप पर ये बनने लगेगा ठेक है तो इस तरीके से हम इस कोशन को सोल्व कर सकते हैं तो ये कोशन सोल्व करने का तरीका मेरा अच्छा लगा हो तो प्लीज आप वीडियो को लाइक कर दिजे चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब पर के बेल आइकन का बटन दबा दिजे और अपने दोस्तों में भी सेर कर दिजेगा ताकि उसको भी इस चीज का लाब मिल सके और मैं आप कांटी लेता हूँ उस टोपिक पर वीडियो अगर नहीं बना पाऊंगा तो मेरा जीना बेकार हो जाएगा इसलिए आप हमें जो है कमेंट कीजे ताकि मैं आप लोग को जो है उस चीज को पूरा कर सकूँ तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टोपिक के साथ तब